नमस्कार दोस्तों, अपस्तिरें स्वागत है स्पीकर और क्या चाहिए उसके बारेमे भीडियो जाना चाहिए है और कैसे बनाँ है स्पूरी चीज हम इस विडियो में देखेंगे इससे पहले, यह वीडि़ो को लाइक करें, सेयर करें, और कुछ एक ना एक दो कमेंट दे दीजिए और आपको सब्सक्राइब अगर नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लिजिए पास में जो बैल बैल आइकन है उसको भी दबा दीजिए और हमारे चानल के साथ जुड़े रहिए तो चलिए बात करते हैं कि speaker cabinet खुद से कैसे बनाए और कॉस्टमाइज की speaker cabinet आप कैसे कर सकते हैं कहां से आपको मिल सकता है तो दो चीज है आपकी local market में यह आपको आराम से मिल जाएंगे अगर आप नहीं बना सकते तो ऐसे मिल जाएंगे अगर आप बना सकते हैं और आपके अंदर हुनर है तो आप ऐसे भी खुद का भी बना सकते हैं क्योंकि आप देखिए जब पूरी जो box आती है उसकी कीमत और आप कॉस्टमाइज करेंगे speaker लेके खुद से speaker खरिद के तो आपको सस्ता आता है तो इसलिए बहुत लोग कॉस्टमाइज speaker cabinet ज्यादा पसंद करते तो चलिए जल्दी से कैसे बनाएगे खुद से तो उसका एक छोटा सा नमुना हम दिखा देते हैं आज तो इसके लिए हम लिए हैं AS12 X100 की एक professional PA speaker जो की 100W की है इस 12 इंच के mid-base speaker है और इसके साथ आप PJ Twitter या compression 30W या 40W का लगाके एक box बना सकते हैं बहुत अच्छा set तो चलिए यह 100W की RMS continuous power handling capacity रहेगी इस type के speaker 2A sealed reflex enclosure आपको बनाना पड़ेगा bass reflex और यह आपको डांडिया रास DJ General P application के लिए यह वाला आपको mid-base speaker बहुत अच्छा रहता है तो चलिए इसके लिए आपको चाहिए होगा आपको MDF board मतलब medium density fiber board आपको चाहिए होगा जो की 15-18 square foot में आती है और उससे ज्यादा भी आती है तो यह बाला आपको चाहिए होगा यह बाला board आपको खरीदना पड़ेगा अगर आप थोड़ा carpentry आपको थोड़ा बहुत ग्यान है तो आप इसको बना सकते हैं आराम से घर में भी खुद का तो आपको सस्ता भी आएगा लेकिन उससे पहले आपको थोड़ा बता रहता है आपको क्या क्या करना है सारे जो corner है सबको आपको properly joint करना है और ceiling भी करना है बना और screw glue अगर अठा जो glue बोलते हैं उसको भी लगाना है चारो तरफ से ताकि बहुत seal बन और उसमें कोई air leak ना हुए air leak प्रूब आपको बना लेना है चारो तरफ से बना आपकी sound अच्छी नहीं आएगी और उसके बाद भी आपको one inch थिक की poly wool जो है हमने बताया था कि polyfils वो भी थोड़ा एक inch का कर देना है sound absorption तो internal line आपको करना है और try mm का MDA board आपको लेना है औ और देखिए box की dimensions में आपको दिखा देता हूं उसी साब से आपको करना है तो चलिए यह box की dimension सारे dimension mm में है मतलब mm में है तो आप इसको मतलब इसको कर सकते है तो 65.5 semi है यह 37.37 semi है या तो meter के ही साब से करेंगे तो यह आपका आएगा 0.655 meter या 0.430 meter मतलब हाब मिटर की है यहां पर 1.5 meter रहेगी यहां पर आपको 1.5 meter से थोड़ा ज्यादा रहेगी यह आपको थोड़ा कम रहेगा 0.3 मतलब यह 37.7 का scale से थोड़ा ज्यादा है तो यह 37.7 तो ऐसे आपको पूरी dimension रट लीजिए कैसे करना है पूरा dimension आपकी सामने इसका यहां पर आपको रोक के व 311 है और यह आपके 282 है तो यह 285 बनाना चाहिए आपको फाल सारे म्याच कर जाएंगा आपको आपके आपके ही आप यह बाला होल करेए और यह बाले चोटटे होल सब बनावीए और यह वाल आपकी ट्वीटर के हिसाब से आप बना लीजिए यह वाला और compressor horn की हिसाब से तो यह पूरी जो setup अगर बन जाएगी जब आपको कुछ इस तरह से दिखेगी पूरी set देखे कैसे आप इसकी सारा चीज यह मिलता है और यह side में आप handle बना सकते हैं या डायट यह और handle नहीं मिला तो आप मार्केट में यह सारा चीज grill यह सब चीज available मिलत आप चाहे तो खरीद सकते लोगों के साथ भी आप यहां हो जाले कि JBL का भी coverless ले सकते हैं अपने हिसाब से यह वाले model कर से जिसमें आपको दो तीन हजार का जरूर फाइदा होगा आप original से लेके जाएंगे तो तो इस वीडियो में इतना ही अगर वीडियो अच्छा लग कर दो